Hey everyone, welcome back to my channel. Last video में मैंने डाला था नॉन फिक्शन प्रोज का एक वर्क जो कि था जवाहरलाल नेहरू का ऑटोबायोग्राफी। इसमें मैं कवर करूँगी स्वामी विवेकानंद जी का एक वर्क जिसका नाम है Introduction to Addresses at the Parliament of Religions 1893। तो फर्स्ट चीज़ तो ये है कि ये वीडियो लंबी वीडियो होने वाली है, तो अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं बिल्कुल, क्योंकि वीडियो होगी लंबी। अगर मैंने किसी चीज़ को अच्छे से पढ़ा है तो ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं उसे अच्छे से डिलीवर भी कर पाऊँ, क्योंकि पढ़ने का कोई मतलब नहीं है अगर मैं उन चीज़ों को एक्सप्लेन ना कर पाऊँ अच्छे से। तो अगर आप मुझ पर ट्रस्ट करके आप मुझे अपना 18, 20, 25 मिनट दे रहे हैं तो ट्रस्ट मी लास्ट में आपको रिग्रेट नहीं होगा। अगर आपने वो मिनट यहाँ पे स्पेंड करे हैं तो ऑब्वियसली उसके बाद आपको ये, ये जो यूनिट है अच्छे से आ जाएगी, इसमें से कोई भी क्वेश्चन आपको छूटेगा नहीं। सिंपल सा फंडा बस ये है। तो मैं स्टार्ट करती तो ये कि विवेकानंद को इसमें क्यों रखा गया, आपके वर्क में एम ई जी सेवन में क्यों रखा गया, वो इसलिए क्योंकि ये एक ग्रेट इंडियन थिंकर थे और इसीलिए इसको यहाँ पे रखा गया है। इनको, इनका जो वर्क है, मतलब कि जो इन्होंने स्पीच दी थी, जो इन्होंने भाषण दिए थे, उन्हीं स्पीचेस को यहाँ पर डाला गया है। छः आपके सिलेबस में लगी हुई हैं। उन्होंने सिक्स ही स्पीच वहाँ पर दी थी। जब वो स्पीच हुई थी, ये पार्लियामेंट की जो एक वो हुई थी, पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन, एक एड्रेस हुआ था, एक कमेटी टाइप में बैठी थी, वहाँ पे बहुत सारे लोगों ने इस पर स्पीच दी थी। मैं इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करती हूँ। तो सबसे पहले as a it is limited in the sense that we are we will only be able to touch the surface. या तो जो पहली चीज़ है वो ये है कि ये जो हमारे सिलेबस में लगा हुआ है ये बहुत एक लिमिटेड सा सरफेस का एरिया है। मतलब कि ये हम जो पढ़ेंगे अब ये सिर्फ एक थोड़ा सरफेस होगा एक ओशियन का, ऐसा बोला गया है। मतलब कि ये जो विवेकानंद जी का जो वर्क है वो बहुत बड़ा है, लेकिन हमें उसमें से थोड़ा सा ही पढ़ना है। हमारे सिलेबस में थोड़ा सा ही लिखा हुआ है या फिर मिला हुआ है हमें। तो क्या होगा, हमें एक छोटा सा ग्लिम्स मिल पाएगा उनकी लाइफ के बारे में, उन्होंने जो भाषण दिए, स्पीच दी उसके बारे में। इस यूनिट में और भी तीन राइटर्स हैं, मतलब कि थिंकर्स हैं, जैसे कि आनंद है और आपके जो सेकंड वाले हैं वो अरबिंदो हैं। तो ये तीनों को मिक्स करके एक यूनिट दी गई है। लेकिन इसमें जो विवेकानंद है वो इम्पोर्टेंट इसलिए है, एक तो बात ये कि ये एल्डेस्ट थे, दूसरी बात ये कि he was the one, he was the first who died, मतलब कि जो सबसे पहले जिनकी डेथ हुई थी। ऑल्दो इनकी जो लाइफ थी, जो कि इनका पीरियड था, जब इनका जो लाइफ टाइम पीरियड था वो बहुत कम था, बट स्टिल जो उनके वर्क है वो बहुत ज़्यादा फैबुलस है। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करूँगी विवेकानंद के थोड़े से इंट्रोडक्शन के पास, स्वामी विवेकानंद का introduction. He was born on 1863, died on 1902। ये इनका छोटा सा टाइम पीरियड था, फोर, फोर्टी ईयर्स के अराउंड का टाइम पीरियड था इनका जो लाइफ टाइम था।
एंड ये बोला जाता है कि he was one of the great heroes of modern India. Modern India मतलब जब जो थोड़ी सी मॉडर्निटी आ गई थी इंडिया में भी। और इनके साथ ये भी बोला जाता है कि ऐसा एक आधा ही बंदा होगा इंडिया का जो इन्हें नहीं जानता, एक आधा ही पर्सन होगा जो इन्हें नहीं जानता, जिन्होंने इन्हें एडमायर नहीं किया। हो सकता है कि आप इनके बारे में इतना नहीं जानते, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि आपने इनका नाम ही ना सुना हो। और ये चीज़ हर एक इंसान के साथ ट्रू है, इंडिया वाले जो है उनके साथ तो है ही सच, कि उन्होंने सुना ज़रूर होगा। तो आखिर ये जो सोर्स है, ये जो फेम है, ये जो इतना लोग इन्हें एडमायर करते हैं, हर एक पर्सन उन्हें जानता है, तो उसका सोर्स क्या है, उसका उसका जो लॉजिक है उसके बिहाइंड में वो क्या है? क्योंकि इनकी लाइफ जो थी वो तो बहुत छोटी सी थी, ब्रीफ लाइफ टाइम थी इनकी। तो आखिर इन्होंने ऐसा क्या वर्क किया, इनकी फिगर इतनी इंपॉर्टेंट क्यों थी कि लोग इन्हें आज भी इतना टाइम होने के बाद भी जानते हैं, इन्हें पहचानते हैं, इनके जो वर्क्स है वो रेलेवेंट हैं आज की दुनिया में भी। तो he was born and raised in an upper class जो थी upper class Kshatriya family in Calcutta. Calcutta में इनका बर्थ हुआ था। नरेंद्र नाथ दत्ता इनका फर्स्ट पहले नाम था, बाद में चेंज हो गया था तो लोगों ने विवेकानंद बोलना स्टार्ट कर दिया। और ये बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट थे स्टूडेंट जो थे, मतलब एक ब्रिलियंट स्टूडेंट थे। इनको इंग्लिश एजुकेशन भी मिली थी और इनकी जो पढ़ाई थी वो भी अच्छी थी। स्कॉटिश चर्च कॉलेज में इन्होंने पढ़ाई करी है। इन्होंने कांत को या फिर जो स्पेंसर है इन सबको भी पढ़ा है। बहुत सारे ऐसे इंटेलेक्चुअल्स हैं यूरोप के जिनके बारे में इन्होंने पढ़ा था और जिसकी वजह से क्या है इनके अंदर एक पॉजिटिविटी आ गई थी। ये एक पॉजिटिविस्ट थे, मतलब कि ये चीज़ों में पॉजिटिव नॉलेज में बिलीव करते थे जो कि पॉजिटिविटी आपके अंदर लाती है। और इनके जो बिलीव थे ऐसा नहीं था कि ये बहुत ज़्यादा सुपरस्टिशियस थे कि ये कुछ भी चीज़ों को मान लेते थे। ये अथॉरिटी में बिलीव करते थे, फेथ में करते थे, लेकिन ऐसा नहीं है कि सुपरस्टिशन में भी बिलीव करते थे। तो जब ये यंग थे, यंग मैन लाइक नरेंद्र नाथ, तो उस टाइम पे क्या था, जो इंडिया की जो कंडीशन थी, ट्रेडिशन की जो कंडीशन थी बहुत ज़्यादा क्रूशियल थी, क्रिटिकल सी थी। उस टाइम पे इतना कुछ था नहीं और इरेशनल सोच थी, इन्फीरियर था, मतलब कि इंडिया उस टाइम पे वेस्टर्न लर्निंग के अगर मैं कंपैरिजन में बात करूँ तब, क्योंकि वेस्टर्न क्या है, वेस्टर्न जो कंट्रीज़ थी वो बहुत स्टार्टिंग से ही सिविलाइज होने लग गई थी, रैशनैलिटी को अपना रही थी। तो इंडियन सबके कंपैरिजन में इंडिया का जो कल्चर था, लैंग्वेज थी, ये सब क्या था, कहीं ना कहीं उनसे इन्फीरियर था। और जो विवेकानंद है ये भी इनकी जो थिंकिंग थी ये भी एक तरीके से वेस्टर्न को प्रेज करती थी, लेकिन सडनली इनके जो माइंडसेट था उसमें चेंज आ गया। वो चेंज क्यों आया? क्योंकि इनके जो ये सडनली एक पर्सन से मिलते हैं और उनका नाम है श्री रामाकृष्ण, जो कि एक बहुत ही बहुत ही फेमस मॉन्क थे, सेज थे। तो उनसे मिलने के बाद इनकी लाइफ बिल्कुल ही चेंज हो जाती है। अब तक जो एक तरीके से आ, उनकी जो लाइफ थी वो इंग्लिश एजुकेशन की टूवर्ड्स ज़्यादा थी, जो इंडिया की सोसाइटी है, सिविलाइजेशन है, उसको वो पॉजिटिव वे में नहीं देखते थे। तो सडनली क्या हुआ, इनकी जो सोच थी वो बदल गई। जो वेस्टर्नाइज थी सोच वो अब सीधे इंडियन सोच बन गई। इनके सोचने में, इनके थॉट्स में चेंजेस आ गए। तो जो रामाकृष्ण थे उनकी जो एक, उनका एक जो वो भाषण देते थे या फिर जो उनका एक मेन लॉजिक था, मुद्दा था, वो ये था कि हर एक जो स्पिरिचुअलिटी है वो सब इक्वल है, कोई भी रिलीजन अलग नहीं है। वो हर एक रिलीजन को एक्सेप्ट करते थे और हर एक रिलीजन का जो पाथ है उन्हें एक्सेप्ट करते थे। तो उसके बाद क्या हुआ कि जो विवेकानंद थे उन्होंने भी उन्हीं के पाथ को फॉलो किया जो श्री रामकृष्ण का पाथ था। तो जो उनकी डेथ हो गई, उनकी डेथ के बाद मतलब कि उनके गुरु की डेथ के बाद जो विवेकानंद उन्होंने क्या किया, इन्होंने एक ऑर्डर को बिल्डअप किया, फाउंडेड किया, एक चीज़ ऐसी बनाई ऑर्डर, मतलब जहाँ पर मॉन्क्स रहते होंगे मॉन्क्स के लिए। और फिर वहाँ पे मॉन्क्स ने क्या किया, मॉन्क्स ने स्प्रेड करना शुरू किया जो रामाकृष्णा की टीचिंग्स थी, जो उनके गॉस्पेल थे, उन सब चीज़ों को बढ़ाना शुरू किया। उनके जो भाषण थे, उपदेश थे, उनकी जो टीचिंग थी, उन सबको बढ़ाना शुरू किया, स्प्रेड करना शुरू किया। और इससे क्या हुआ, जो रीअवेकनिंग हुई इंडियंस में वो हो गई। मतलब कि जो इंडियंस अभी तक अपनी कॉन्शियसनेस को कहीं ना कहीं भूल गए थे, उन्हें नहीं था कि मतलब वेस्टर्न ही सब कुछ है, यही सोचते थे, तो सडनली उनको हुआ कि नहीं, इंडियंस के पास भी we have something special as well. तो उनकी जो रीअवेकनिंग हुई उनकी कॉन्शियसनेस की, वो स्टार्ट हो गई। और इसके एंड में क्या हुआ, to this end he travel all over the India. वो पूरे इंडिया में घूमे, वो पूरे इंडिया में घूमे, उन्होंने हर जगह उनके टीचिंग को स्प्रेड किया, उनके गॉस्पेल को स्प्रेड किया और फाइनली वो यूएस के लिए निकल गए 1893 में। अब 1893 में जब वो निकल गए तो वहाँ पर उन्होंने एक स्पीच दी थी। तो जब वो भाषण देके, स्पीच देके इंडिया में वापस आए थे 97 में, उस टाइम पे क्या हुआ, इनकी जो फिगर थी विवेकानंद की, he was already a hero और अ सेलिब्रिटी इन इंडिया। क्यों? क्योंकि बाहर जाके उन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया था। तो जब वो अंदर आए, इंडिया में आए, तो वो एक सेलिब्रिटी बन गए थे, एक हीरो बन गए थे, नेशनल प्राइड बन गए थे इंडिया का। एक हाँ कि इंडिया में कोई बंदा है जो कि इंडिया को प्रेजेंट कर रहा था, इसीलिए वो इंडिया का प्राइड है। अब उसके बाद कहानी शुरू होती है कि इन्होंने लिखा कैसे है, जो भी चीज़ें लिखी हैं वो क्यों लिखी है, कब लिखी है, क्या क्या बोला है। मतलब लिखा तो नहीं है, इनका जो स्पीच था वही को, उसी को बाद में रिटन डाउन फॉर्म में लिखा गया। बात आती है introduction to the addresses at the Parliament of Religions 1893। अब ये जो पार्लियामेंट हुई थी, पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन्स 1893 में, ऐसा माना जाता है कि ये अभी तक की वर्ल्ड की सबसे बड़ी ऐसे इंटर रिलीजियस गैदरिंग है। इंटर रिलीजियस मतलब जिसमें अलग अलग रिलीजन के लोग आए थे, उन्होंने कुछ ना कुछ बातें बताई अपने रिलीजन की, अपने रिलीजन की, और ऐसा माना जाता है कि हाँ इससे बड़ी गैदरिंग अभी तक नहीं हुई है। तो इसमें क्या क्या हुआ, इसमें बहुत सारे लोग आए थे और जो रामाकृष्ण के जो मैसेज थे, मतलब कि उनके जो गुरु की जो टीचिंग थी, जो मैसेजेस थे, उन सब चीज़ों को किसने प्रेजेंट किया, उन सब चीज़ों को वहाँ पे जाके प्रेजेंट करने वाले थे जो विवेकानंद जी हैं वो। अब जब वो यहाँ पर इंडिया में वॉन्डर कर रहे थे, वॉन्डरिंग कर रहे थे, वॉन्डरिंग मतलब जो घूमते रहते हैं, जो भिक्षु मॉन्क होते हैं, जो कभी भी ऐसे सेटल डाउन नहीं होते हैं, मांगते हैं खाते हैं, इस तरीके के जो होते हैं वॉन्डरिंग वाले। तो जब वो घूम रहे थे तब उन्होंने इसके बारे में सुना कि ऐसा कुछ इवेंट होने वाला है। तो इन्होंने सोचा कि हाँ मुझे भी वहाँ पर जाना चाहिए, इनको भी वहाँ पर जाकर अपनी अपीयरेंस देनी चाहिए। किस बिहाफ पे? On the behalf of his master's teaching की, अपनी टीचिंग को बताने के लिए नहीं कि उन्हें कितना आता है, बल्कि जो उनके मास्टर थे, जो गुरु थे, रामाकृष्ण, उनकी टीचिंग को बताने के लिए, प्रेजेंट करने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए कि इंडिया के बिहाफ पर वो जाएँगे, वहाँ पे प्रेजेंट करेंगे। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आई कि उनके पास मनी नहीं थी। He had no money. उनके पास मनी नहीं थी। क्यों नहीं थी? क्योंकि he was he was a wandering monk, जो घूम घूम के भिक्षुक की तरह रहते हैं। और जो उनके डिसाइपल थे, जो उनके स्टूडेंट थे तमिलनाडु के, उनका नाम था आलासिंगा पेरुमल। तो उन्होंने क्या किया, डोर टू डोर बैक करना स्टार्ट कर दिया। मतलब हर एक पर्सन के घर पे जाते, भीख मांगते, भिक्षुक की उन्होंने एक तरीके से वर्क स्टार्ट कर दिया। और उसके बाद उन्होंने थोड़ा सा फंड इकट्ठा कर लिया, थोड़ी सी मनी को इकट्ठा कर लिया उनकी ट्रिप के लिए। क्यों क्यों किया? क्योंकि जो ट्रिप थी वो इंडिया में नहीं थी, वो यूएस में होने वाली थी। उसके बाद जो महाराजा हैं खेतरी के, उन्होंने भी कुछ पैसे दिए, राजा ऑफ रामनंद के, महाराजा ऑफ मैसूर, इन सबने थोड़ी थोड़ी हेल्प करी, जिसके बाद इनके अंदर एक एनकरेजमेंट हुआ कि हाँ इन्हें जाना है, रिप्रेजेंट करना है। और जो उनकी वाइफ थी, मतलब कि जो रामाकृष्ण जी की जो वाइफ थी शारदा देवी, जिन्हें ये बोलते हैं होली मदर, उन्होंने देखा कि उनको एक विज़न आता है, सपना आता है जिसमें वो आके उन्हें ब्लेस करती हैं, तो उनके बाद उन्हें कन्विंसिंग हो जाता है कि हाँ मुझे जाना है, मुझे वेस्ट में जाना है, वहाँ पर जाके मुझे इंडिया को, इंडिया की जो कंट्री मैन है, इंडिया की जो वुमेन्स हैं, उन सबको प्रेजेंट करना है, रिप्रेजेंट करना है। उसके बाद अब स्वामी जी चल पड़े हैं सेल के लिए, अपनी यात्रा में, अपनी ट्रैवल में स्टार्ट कर दिया। उन्होंने thirty first of May eighteen ninety three में अपनी ये जो उनकी जर्नी थी वो स्टार्ट करी थी इंडिया से। उसके बाद वो जाते हैं ईस्ट होते हुए, कोलंबो होते हुए, सिंगापुर, हांगकांग, नाग, नागासाकी, यहाँ से होते हुए फाइनली वो पहुँच जाते हैं कोलंबिया, ब्रिटिश कोलंबिया। अब उस टाइम पे जब ये पहुँचे तो समर था, लेकिन जो फंक्शन होने वाला था, जो ये टॉक ऑर्गेनाइज की गई थी, ये होने वाली थी सितंबर में। तो इनके पास कोई भी आ, कोई भी स्पेस नहीं था जहाँ पर ये रह सके, कोई भी ऐसा नोन टू पर्सन नहीं था, तो ना ही इनके पास कोई फंडिंग थी। तो इन्होंने क्या किया, तो, तो इन्होंने अपनी पूरी जो स्टोरी है कि ये कैसे वहाँ पर इनवाइट करेगा, ये सब चीज़ें इन्होंने वहीं पे यहाँ वहाँ घूमे, लोगों को बताया, लोगों से कुछ बातचीत करी, हर थोड़ा टाइम पास कर लिया। इनके कुछ मिरेकल्स वाली जर्नी रही, कुछ ऐसे अनएक्सपेक्टेड कनेक्शन इनके बन गए। उसके बाद इनकी जो स्टोरी है वो स्टार्ट होती है। अब बात आती है कि जो इन्होंने स्पीच दी वो कब से कब तक हुई थी। इलेवेंथ से ट्वेंटी सिक्स सितंबर तक 1893 के बीच में इन्होंने वो सिक्स स्पीच दी थी विवेकानंद जी ने वहाँ पर। अब हम स्टार्ट करते हैं इनकी जो स्पीच नंबर वन थी। काफ़ी बड़ी बड़ी स्पीच इन्होंने दी है, बट स्टिल ठीक है, कोई बात नहीं, पेपर में है तो पढ़ना ही है। फर्स्ट स्पीच का नाम था रिस्पॉन्स टू welcome. अब रिस्पॉन्स टू welcome को सुन के क्या आता है कि जब इनका welcome किया गया तो उन्होंने इसका रिस्पॉन्स कैसे दिया। ये जो स्पीच है ये बहुत ही ब्रीफ, वेरी ब्रीफ स्पीच है। इसमें ये क्या बताते हैं, रिस्पॉन्स देते हैं जो उनका welcome किया गया, जो उन्होंने रिसीव किया था वो, और वो क्या यहाँ पे क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यहाँ पर वो हिंदू अपने रिलीजन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, मतलब कि यूएस में उन्होंने हिंदू रिलीजन को रिप्रेजेंट किया।
और ये सिर्फ एक फर्स्ट टाइम था, it was at the first कि सबसे पहले वो क्या बोलते हैं, माय ब्रदर्स एंड सिस्टर, ऐसे करके वो अपनी स्पीच को स्टार्ट करते हैं अमेरिका में। जब उन्हें एक welcome दिया गया तो ऐसा भी बोला गया था कि स्टार्टिंग में ये अपनी जो इनकी स्पीच थी उसे डिले कर रहे थे, बार बार डिले कर रहे थे कि वो बाद में जाएंगे, बाद में जाएंगे, और इन्होंने तब तक डिले किया जब तक इनका हुआ कि अब डिले नहीं कर सकते हो, तब जाके इन्होंने अपनी स्पीच को देना स्टार्ट किया। और जब देना स्टार्ट किया तो इन्होंने बैक टू बैक छः स्पीच अपनी बारी बारी से दे डाली। अब वहाँ पर क्या करते हैं, ये on the behalf of India और जो ऑर्डर था जो इन्होंने फाउंडेड किया था अपने गुरु की टीचिंग को स्प्रेड करने के लिए, उनके बिहाफ पर, उन मॉन्क्स के बिहाफ पर, हिंदू रिलीजन के बिहाफ पर और जो इंडिया में मिलियंस ऑफ पीपल हैं उन सभी के बिहाफ पे उस welcome को एक्सेप्ट किया। और उसके बाद वहाँ पर पार्लियामेंट में जब खड़े थे तो उन्होंने अपनी अपनी चीज़ें बताने स्टार्ट करी, जैसे कि जो इंडियन सिविलाइजेशन है उसको रिप्रेजेंट करना स्टार्ट किया। आगे इस स्पीच में बताया गया है कि इसमें अलग अलग ऑर्डर थे। एक ऑर्डर तो इन्होंने इस्टेब्लिश किया था, उसको छोड़ के भी बाकी के भी कुछ ऑर्डर थे जो सिस्टमेटिक थे, और जैसे कि शंकराचार्य है नाइनटीन सेंचुरी में, उसके बाद संन्यास है, रिनंसिएशन है। रिनंसिएशन मतलब जो वर्ल्डली चीज़ों को छोड़ देते हैं, संन्यास ले लेते हैं उस तरीके से। तो स्वामी जी भी इन, इन सब चीज़ों के बारे में वहाँ पर बता रहे थे। उसके बाद इन्होंने हिंदुइज़्म के बारे में बताया कि जो हिंदुइज़्म है वो मदर है हर एक रिलीजन का, कि मतलब वही सबसे ऊपर है। ये नहीं बोला था कि मतलब वो सबसे ऊपर है, लेकिन इसका जो मोटिव था बोलने का वो ये था कि जो सनातन धर्म है वो प्योर है, और ऐसा नहीं है कि कोई एक धर्म है वही हर एक चीज़ों का जो गुरु है वही है, एक कोई रिलीजन है वही सबका मदर है, बल्कि सारे ही जो रिलीजन है वो एक ही है। इनका मेन मोटिव ये था बोलने का। उसके बाद ये ऑर्गेनाइजर्स को thank करते हैं मिलियंस ऑफ पीपल के बिहाफ पे जो इंडिया में रहते हैं उनके बिहाफ में thanks करते हैं उन सबको। उनका जो नेक्स्ट एम्फेसिस था वो था टॉलरेंस का, कि जो इंडियन है उनके बारे में बताया, उनके टॉलरेंस के ऊपर बताया। और जो इंडिया की जो क्वालिटी है, कैरेक्टरिस्टिक्स है, यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसके बारे में बताया कि यहाँ पे बहुत सारे लोग रहते हैं लेकिन उसके बाद भी यहाँ पे एक यूनिटी है, जो कि बाकी कंट्रीज़ की अगर रिस्पेक्ट में हम बात करें तो ऐसा नहीं है, क्योंकि बाकी कंट्रीज़ में इतने रिलीजन नहीं है, इतने सारी चीज़ें नहीं हैं, इतने सारे कल्चर नहीं है, लेकिन इंडिया में सब कुछ है और सब कुछ कैसे हारमोनी के साथ रहता है। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि कोई एक डोमिनेंट रिलीजन है, यहाँ पे जितने भी हैं सब हैं। ऐसा नहीं है कि कोई डोमिनेंट है वो बाकियों को मारना चाहता है, किल करना चाहता है, एक्साइल करना चाहता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो स्वामी जी हैं वो क्लियरली बताते हैं कि इंडिया कैसे क्वाइट है, एक्सेप्शन है, जैसे कि वर्ल्ड में ऐसा नहीं है, लेकिन यहाँ पे ऐसे होता है। यहाँ पर एक्चुअली सबका welcome किया जाता है, जैसे कि जूइश लोगों का, पर्शियन लोगों का। और इन सबका मेन मोटिव क्या है, बिलीव है, फेथ है कि गॉड जो है वो एक ही है, तो फिर ठीक है, कोई भी वो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन जो गॉड है वो तो एक ही है। सबका अपना रिलीजन है, ऐसा नहीं है कि कोई ऊपर कोई नीचे है, हर एक रिलीजन इक्वल ही है।
क्यों? क्योंकि जितने भी पाथ है सबका गोल क्या है? सुप्रीम लॉर्ड। कोई भी है, कोई भी रिलीजन है, चाहे वो क्रिश्चियनिटी हो या फिर हिंदुइज्म हो, मुस्लिम्स का है, उन सबका क्या है? एक ही गोल है कि जो सुप्रीम पावर है वो कौन है? सुप्रीम लॉर्ड है। एक ही गोल है कि हाँ गॉड के पास जाना है। वो वर्शिपर उसी का है, चाहे वो नाम कुछ भी दे दे उन गॉड को, लेकिन वर्शिपर वो एक ही गॉड का है। फिर वो भगवत गीता से भी कुछ कोटेशन उठाते हैं और कुछ और भी चीज़ों से कोटेशन उठाते हैं अपनी इस आर्ग्यूमेंट को स्ट्रेंथन करने के लिए कि हाँ जो मैंने चीज़ें बोली है उसमें दम है, उसमें वज़न है कि जो मैंने बोला वो सच है। उसके बाद इनकी जो सेकंड स्पीच थी वो थी वाई वी डिसएग्री. इसमें इन्होंने क्या बोला है, in this speech Swami ji uses the method of parable. Parable मतलब जो जिसमें कोई ना कोई एक मोरल निकल के आए, एक कहानी टाइप में, जिसमें एक थोड़ी छोटी सी टीचिंग हो, कोई मोरल हो, कोई लेसन हो, उस तरीके का। तो उसमें ये बताती बताते हैं फ्यूटिलिटी ऑफ नैरो माइंडेडनेस, कि जो नैरो माइंडेडनेस मतलब कि वो सोचते हैं कि हाँ हमारा ही रिलीजन सबसे ऊपर है, तो उन सब के जो लोग हैं, वो जो लोग हैं वो क्या है, नैरो माइंडेड है, तो उन सब की फ्यूटिलिटी क्या है उनके बारे में बताते हैं। इसमें ये रामाकृष्ण के बारे में भी बताते हैं कि हमें रिमेंबर रखना चाहिए कि वो एक मास्टर थे, मतलब कि उन्हीं की जो टीचिंग है उन्हीं को ये स्प्रेड कर रहे हैं। इनके जो वर्ड्स है फुल ऑफ स्टोरीज है, एनेक्डोट्स, एनेक्डोट मतलब जो किससे चले आ रहे होते हैं वो। इसके बाद जो विवेकानंद है वो इसमें एक स्टोरी को सुनाते हैं अपनी बात को रिलेट करने के लिए। जैसे कि पैराबल मैंने बोला एक स्टोरी होती है जिसमें एक मोरल निकल के आता है, तो क्या बोलते हैं, it deals with the frog in the well syndrome. मतलब कि ये डील करता है एक फ्रॉग, मतलब कि जो मेंढक होता है, फ्रॉग जो है वो कहाँ है, वेल में है, कुएँ में है, और एक सिंड्रोम है, एक प्रॉब्लम है। तो इसको ये किस तरीके से वो करते हैं कि हर एक जो फ्रॉग है वो क्या बिलीव करता है कि जो उसका वेल है, जो उसका कुआँ है, इट इज़ द बिगेस्ट, कि उसका जो वेल है यही सबसे बड़ा है। तो स्वामी जी बोलते हैं कि यही प्रॉब्लम लोगों के साथ भी है कि वो क्या सोचते हैं, वो ये सोचते हैं कि जो उनका रिलीजन है वही वाइस है, वही बेस्ट है, वही सबसे बड़ा है, उसी के अंदर पावर्स है। बिल्कुल वैसे ही जैसे कि फ्रॉग्स कोई इल्यूजन होता है, तो हो सकता है ये लोगों का भी इल्यूजन हो, डिल्यूटेड हो, ये चीज़ें सच नहीं है, लेकिन सिर्फ लोग ऐसा मान लेते हैं। तो ये मैसेज क्या है, ये मैसेज टोटली दिखाता है रिलीजन के बारे में कि कैसे लोग क्लेम करते हैं कि उनका रिलीजन जो है सिर्फ वही एक ट्रुथ की तरफ लेके जाएगा, सेल्वेशन की तरफ लेके जाएगा। लेकिन ये रिलीजन क्या है, हर एक रिलीजन की अपनी एक ही चीज़ होती है, एक ही ट्रू, जो ट्रू वे होता है, लेकिन लोगों का ऐसा मानना होता है सिर्फ वो क्या है, वो अलग अलग माइंड सेट पर डिपेंड करता है। For Swamiji's remark, it is clear that religion harmony can be created not just by recognition the unity and underlying similarity in the faith, but also to understand and accept the difference. वो क्या बोल रहे हैं कि रिलीजन के बीच में हार्मनी कैसे क्रिएट कर सकते हैं हम, कि अलग-अलग रिलीजन के लोग हैं, धर्म के लोग हैं, उनके बीच में एक शांति कैसे क्रिएट कर सकते हैं, हार्मनी कैसे क्रिएट कर सकते हैं। ऐसा तो है कि हाँ आप सबको मानना है कि हर एक धर्म सही है, उनके अंदर सिमिलैरिटी है, प्लस आप ये भी देखिए कि उन दोनों के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं और आप उन डिफरेंसेस को एक्सेप्ट कर लीजिए कि हाँ ऐसा होगा उसमें, तो क्या होगा, दोनों के बीच में ही हार्मनी क्रिएट हो जाएगी। उसके बाद इनकी स्पीच नंबर थ्री है पेपर ऑन हिंदुइज्म। तो ये वाला जो इनका स्पीच था ये सबसे लॉन्गेस्ट स्पीच है। क्या कर रहे हैं, ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं हिंदू रिलीजन को, हिंदू रिलीजन के रिप्रेजेंटेटिव बनते हैं वहाँ पर, हिंदुइज्म के बारे में बोलते हैं। लेकिन आखिर मेन क्वेश्चन ये है कि how does he define Hinduism, वो कैसे डिफाइन कर रहे हैं हिंदुइज्म को। तो बताते हैं कि हिंदुइज्म की जो रूट्स हैं वो एंशिएंट रूट्स है, बहुत पुरानी है और ये प्री हिस्ट्री से भी पहले की लोग पहले की है, मतलब कि एक ऐसा टाइम हिस्ट्री का जब चीज़ें लिखी गई हैं, जब से लिखा जाना स्टार्ट हुआ था, लेकिन हिंदुइज्म क्या है उससे भी पहले है। जब ये हिस्ट्री लिखी गई, रिकॉर्ड करनी शुरू हुई, ये उससे भी पहले से है, ना कि उनकी तरह जैसे कि जुडे जुडेइज़म है, जैसे कि जो जूइश लोगों का है, इन सब ये चीज़ें क्या है ये बाद में एंशिएंट टाइम पे डेवलप हुई थी, लेकिन हिंदुइज्म बहुत पहले से ही स्टार्ट था, इसका जो मैचुरेशन है, ओरिजिन है, बहुत पहले से है, ऐसे इन्होंने बोला। उसके बाद ये क्या स्ट्रेस करते हैं, स्ट्रेस करते हैं वेद पर, वेद के बारे में बताते हैं। एंशिएंट जो हमारा वर्क है बहुत ही फेमस है, हमारे स्पिरिचुअल वर्क में से कुछ ही चीज़ें हैं, तो वेद के बारे में बताते हैं। उसके बाद ये बताते हैं कि जो हिंदुइज्म है ये साइंस के साथ रहता है। ऐसा नहीं है कि जब साइंस आई तो हिंदुइज्म कहीं बिखर गया, ऐसा नहीं है। और ना ही ऐसा हुआ कि जब चीज़ें थोड़ी सी आगे बढ़ गई, मॉडर्नाइजेशन आ गया, मॉडर्नाइजेशन आ गया तो जो हमारा जो कल्चर था, जो रिलीजन था वो पीछे रह गया, ऐसा नहीं है। क्यों नहीं है ऐसा और क्यों नहीं हुआ ऐसा? वो इसलिए क्योंकि जो हिंदुइज्म है वो हमेशा से ही साइंस से भी जुड़कर चला है। ऐसा नहीं है कि टोटली आर्बिट्री चीज़ें हैं हिंदुइज्म में कि बिल्कुल ही उनका कोई मुद्दा ही नहीं है, हम बस पूजा करे जा रहे हैं, उसका कोई लॉजिक नहीं है, ऐसा नहीं था। उसमें लॉजिक था, उसमें बिलीफ था, उसमें रिचुअल्स थे और उसमें कहीं ना कहीं लॉजिक था, जैसे कि जो साइंस को जोड़ देता है, लॉजिक और साइंस आपस में रैशनल चीज़ों को जोड़ते हैं, तो हिंदुइज्म में वो चीज़ें थी। इसीलिए क्या हुआ, इसीलिए जो हिंदुइज्म है वो अभी भी बना हुआ है। हिंदुइज्म स्ट्रेस करता है इमॉर्टैलिटी पे कि जो सोल है वो इमॉर्टल है, मतलब कि कभी भी ख़त्म नहीं होगी, आत्मा जो है वो कभी भी ख़त्म नहीं होगी। इन्होंने कोर्ट में बोला है, मैं कोटेशन यूज़ कर रही हूँ, I am not my body but the everlasting indestructible spirit, कि मैं बॉडी नहीं हूँ लेकिन एवर लास्टिंग हूँ, इनडिस्ट्रक्टिबल हूँ, कभी ख़त्म नहीं होंगी, एक स्पिरिट हूँ। ये इन्होंने कोटेशन थी, कोटेशन अब यहाँ पे बंद क्लोज होती है, बंद होती है। आगे इन्होंने बताया है कि ये जो चीज़ है क्या है, गॉस्पेल ऑफ हिंदुइज्म, कि हिंदुइज्म में ये चीज़ें बताई गई हैं, समझाई गई हैं। और ना ही हिंदुइज्म ये बोलता है कि हम जो हैं, जो ह्यूमन है वो कोई सिन से पैदा हुआ। जैसे कि क्रिश्चियनिटी में बोला जाता है कि जो पर्सन है, जो ह्यूमन है, वो क्या है, वो सिन की बदौलत अर्थ पर है। क्यों? क्योंकि एडम और ईव ने कर्स मतलब जो काम किया था वो कर्सेबल था, वो एक पनिशमेंट थी और उसके बाद हम उन्हीं के उन्हीं की जनरेशन है। तो ऐसा हिंदुइज्म में नहीं है। हिंदुइज्म ये नहीं बोलता कि हमने कोई सिन किया था, हमारी जो ओरिजिन है वो किसी सिन की वजह से हुई, ऐसा नहीं है। हम चिल्ड्रन हैं किसके इमोर्टैलिटी के, गॉड के बच्चे हैं हम, ना कि डिग्रेडेशन के। उसके बाद वो बताते हैं, बात करते हैं लॉ ऑफ कर्मा की, कर्मा का क्या मतलब होता है, कर्मा का क्या काम होता है। ऐसा नहीं है कि आ, कुछ भी हमने कर दिया, इसमें है कि ये एंडलेस कॉज एंड इफेक्ट का काम है। आप जो करते हो आप वही भरते हो। जैसे कि हम इंडियंस इसे अच्छे से समझ सकते हैं कि हम क्या बोलते हैं कि this is your karma, this is the karma, कि कर्मा बैग्स, कि आप जो कर रहे हो वही चीज़ें आपके पास पे बैक होती हैं। उसके बाद ये बात करते हैं रैशनल मैनर्स की, कि जो रैशनल मैनर्स है वो क्या है, जैसे कि लॉजिक को यूज़ करना, ना कि सीधे सीधे बिल्कुल ही एब्जर्ड चीज़ों को मान लेना। उसके बाद ये बात करते हैं Hinduism not a religion of hopelessness, कि हिंदुइज्म ऐसा नहीं है कि होपलेसनेस का एक धर्म है जिनमें कोई भी होप नहीं है, डिस्पेयर ही डिस्पेयर है, बल्कि ये लोगों को लिबरेट करता है। और ये क्या बोलता है, गॉड इज़ बेस्ट, गॉड जो है वो बेस्ट है, जिनकी वर्शिप करनी चाहिए थ्रू भक्ति। भक्ति क्या है, सेल्फलेस लव है, ऐसा नहीं है कि आप उसके रिटर्न में कुछ मांगते हो। तो उस चीज़ में इन्होंने बोला। और हिंदुइज्म ना ही कोई सिस्टम है पॉलीथिज्म का। पॉलीथिज्म मतलब जिसमें एक गॉड को माना जाता है, या फिर जो हेनोथिज्म है जिसमें बहुत सारे गॉड्स को माना जाता है, और ना ही ये आइडल्स की ऐसी पूजा है। अब यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि जो हिंदुइज्म है उस पर बहुत बार अटैक किया जाता है ये बोलकर कि जो हिंदुइज्म के लोग फॉलो करते हैं, इसको फॉलो करते हैं, वो बहुत ज़्यादा आइडोल्ट्री पे वर्क करते हैं। आइडोल्ट्री मतलब मूर्ति की पूजा करते हैं, मूर्ति पूजन करते हैं, जैसे कि हम लोग करते हैं। हमारी मंदिरों में क्या होती है, मूर्तियाँ ही होती है और हम उसी की पूजा करते हैं, स्टोन की पूजा करते हैं एज अ शिव, शिवलिंग की पूजा करते हैं हम। तो इन्हीं सब चीज़ों पे बहुत बार अटैक भी किया जाता है कि हिंदुइज्म ये करता है, आइडोल्ट्री करता है, लेकिन इन सभी चीज़ों को जो हिंदुइज्म है वो रिजेक्ट करता है कि ठीक है, जैसे कि क्रिश्चियन में या फिर इस्लाम में आइडोल्ट्री को एक सिन माना जाता है, एक एरर माना जाता है, लेकिन इंडियंस में मतलब कि हिंदुइज्म में ऐसा नहीं है, कोई सिन नहीं है, कुछ पाप नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट जो इनकी स्पीच थी वो थी religion, religion not the crying need of India, कि जो रिलीजन है वो क्राइंग नीड नहीं है इंडिया की, बल्कि क्या है, अब क्या है इसमें, इसमें बताते एक छोटी सी स्पीच है, इसमें विवेकानंद क्या बोलते हैं कि ब्रेड मतलब कि रोटी इंडिया की एक क्राइंग नीड है, एक ज़रूरत है, ना कि रिलीजन है। रिलीजन क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें ये पॉइंट आउट करते हैं उनको जो कि इंडिया में आते हैं, क्रिश्चियन जो थे, मिशनरीज जो थे, और वो क्या कर रहे थे उस टाइम पे इंडियंस को क्या कर रहे थे, जो लोग मर रहे थे उनको बोल रहे थे कि आप कन्वर्ट हो जाइए, अब कन्वर्ट हो गया, आप क्रिश्चियन बन जाइए। तो ये क्या बोलते हैं कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था, मतलब कि जो लोग मर रहे थे, जो गरीब थे, उनको कन्वर्ट करने की जगह तुम्हें ये देखना था कि जब भुखमरी हुई थी, फैमिन हुआ था, उस टाइम पे तुम्हें अपना रिलीफ वर्क करना चाहिए था, ना कि उस चीज़ का फ़ायदा उठा के आपको ये बोलना था कि जो इंडियंस हैं, जो हिंदू हिंदू लोग हैं, हिंदू लोग हैं, वो क्रिश्चियनिटी को अपना ले, कन्वर्ट हो जाए। तो ये ब्रिटिशर्स के बारे में बताते हैं, जो ब्रिटिशर्स मतलब जब इंडिया ब्रिटिशर्स के रूल के अंडर था तब भी बहुत बार हंड्रेड ऑफ टाइम्स फेमिन हुआ था, जब भुखमरी आ गई थी, खाना पूरा नहीं पड़ रहा था, मिलियंस ऑफ पीपल जो थे they died. उस टाइम पे क्या हुआ, इन्होंने कुछ भी नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि इनका मेन मुद्दा क्या था? मेन मुद्दा इनका था कि लोग अगर मर रहे हैं तो उन्हें टीचिंग समझाओ कि भाई तुम यहाँ आ जाओ, ऐसा होगा, या ये वाला तुम धर्म अपना लो, ऐसा होगा। तो मेन नीड उस टाइम पे क्या थी लोगों की? मेन नीड उनकी फूड थी, ना कि उनकी टीचिंग मेटाफिजिक्स की हाँ तुम ये कर लो वो कर लो। तो तुमने क्या किया, फ़ायदा उठाया उस चीज़ का। अगर लोग मर रहे हैं तुमने उन्हें रिलीफ देने की जगह उनको कन्वर्ट कर दिया। तो वो उस चीज़ को यहाँ पर क्रिटिसाइज़ करते हैं। उसके बाद ही बताते हैं कि जो लोग क्रिश्चियन बने थे उस टाइम पर या फिर भूख की वजह से बनते हैं, वो राइस क्रिश्चियन है। क्यों? क्योंकि उन्होंने राइस के लिए, खाने के लिए क्रिश्चियनिटी को अपनाया था, for the sake of rice. उसके बाद इनका नेक्स्ट जो स्पीच थी वो थी Buddhism the fulfilment of Hinduism. इसमें क्या बात करते हैं, इसमें बताते हैं कुछ आर्ग्यूमेंट्स को बताते हैं और कुछ क्लेम्स को बता, बताते हैं जो बुद्धिस्ट लोग मेनली बोलते हैं या फिर बहुत हार्डली ही उस चीज़ पर एग्री करते हैं। वो बोलते हैं कि there are no Hindus, जो कि there are no Buddhist, कि मतलब यहाँ पर कोई भी बुद्धिस्ट नहीं है इंडिया में अब, लेकिन बाकी जगह पर है, जैसे कि लेह लद्दाख में, हिमाचल प्रदेश में, नॉन ईस्ट पार्ट, पार्ट में इंडिया के। तो ये सब क्यों हुआ है? तो ये बताते हैं कि जो बुद्धिस्ट थे उनका क्लेम अलग था, हमारा क्लेम अलग था, लेकिन हिंदुइज्म ने कभी बुद्धिज़्म को अलग सेपरेट नहीं माना। क्यों? क्योंकि वो मानते थे कि ये भी सनातन, सनातन जो ट्रेडिशन है उसी का एक पार्ट है, एंटागोनिस्ट कभी नहीं समझा उसे कि उसके अपोजिट में है, ऐसा नहीं समझा था। तो इसमें मेनली इन्होंने यही बताया है बुद्धिस्ट के बारे में कि उनका जो हार्ट है, जो ब्राह्मण माइंड है and the Buddhist mind of compassion, वही चीज़ें हैं जो हिंदुइज्म में भी फॉलो होती हैं। उसके बाद इनकी लास्ट स्पीच है जो कि है address at the final session. इसमें ये दोबारा से एक स्ट्राइकिंग और एक बहुत ही मस्त सी, एक फैबुलस सी हारमोनी के बारे में बात करते हैं, मतलब रिलीजियस हारमोनी होनी चाहिए वर्ल्ड में, जहाँ पर ये बोलते हैं कि अमेरिका में भी ये हारमोनी होनी चाहिए, बल्कि ये भूल गए थे कि अमेरिका में ऑलरेडी कई बार रिलीजन को लेकर ही कई बार वॉयलेंस हो चुका है। क्यों हो चुका है? जैसे कि आपने देखा कि अमेरिकन जो थे वो नेटिव अमेरिकन को अच्छे से ट्रीट नहीं कर रहे थे, जो ब्लैक अमेरिकन थे उसको ट्रीट नहीं कर रहे थे, पर फिर भी इन्होंने इन चीज़ों को Parliament of Religion में एड्रेस किया।
और ये बोलते हैं उन लोगों को मतलब कि जो लोग ऐसा सोचते हैं कि सिर्फ उनका रिलीजन should survive and जो बाकी के लोग, बाकी के जो रिलीजन है उन सबको डिस्ट्रॉय होना चाहिए, तो ये उन लोगों के ऊपर पिटी दिखाते हैं, दया दिखाते हैं कि उनकी सोच ही बेकार है। ऐसा नहीं है कि कोई एक धर्म रहे, सभी धर्म आपस में हारमोनी के साथ भी रह सकते हैं। और ये हेल्प के लिए बोलते हैं, प्ली करते हैं, मतलब कि रिक्वेस्ट करते हैं हेल्प के लिए, एक हारमोनी के लिए, पीस के लिए, अगेंस्ट फाइटिंग, फाइटिंग ना हो, अगेंस्ट डिस्ट्रक्शन के डिस्ट्रक्शन ना हो। जो वर्ल्ड है वो कैसे रहे, एक होम टाउन बन के रहे, हर एक बंदा आपस में मिक्सअप होके रहे। और ये इनके जो वर्ड्स थे जो आज भी बहुत ज़्यादा रेलेवेंट हैं आज की लाइफ में भी। अब आज की लाइफ में रेलेवेंट क्यों है? क्योंकि बहुत ज़्यादा वॉयलेंस, हेट्रेड की वजह से होता है in the name of religion. जैसे जैसे कि अगर मैं बात करूँ नाइनटीन ट्वेंटी सेंचुरी में, तो ट्वेंटी सेंचुरी में क्या हुआ, वर्ल्ड वॉर हुआ। अब वर्ल्ड वॉर में भी क्या क्या हुआ, इतना डिस्ट्रक्शन हुआ। तो जो हिटलर था उसने कैसे जूश लोगों को मारना स्टार्ट कर दिया, क्यों? Just because they were black. Black थे तो उन्होंने क्या सोचा कि हाँ हम वाइट हैं तो हम हम जो आर्यंस हैं, we have the power कि हम उन पर रूल कर सकते हैं, we have the authority. तो उन्होंने इस चीज़ को दिखाया कि हाँ रिलीजन को लेके वहाँ पे हारमोनी नहीं थी। उसके बाद हमारे इंडियन देख लीजिए आप, इंडिया में नाइनटीन फोर्टी सेवन किस तरीके से वॉयलेंस हुआ, अमेरिका में देख लीजिए, तो हर जगह वॉयलेंस तो हुआ था। और ये चीज़ें उन्होंने कब बोली थी, नाइनटीन सेंचुरी में इन्होंने बोली थी। तो उनके जो भाषण थे, जो उनकी स्पीचेस थी, वो अभी भी रेलेवेंट है। तो ये तो यहाँ पर होता है ख़त्म। I hope कि जो आपने यहाँ पर अपना अपना टाइम दिया था, twenty five minutes thirty minutes जो दिए हैं, I really hope कि वो वेस्ट नहीं हुए हैं। और अगर आप यहाँ तक स्टार्टिंग से यहाँ तक बने हुए हैं तो इसके बाद आप कोई भी क्वेश्चन उठा लीजिए, आपके अंदर एक पॉजिटिव फीलिंग होगी कि हाँ आप उस चीज़ को अटैम्प्ट कर सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं इतना कहानी सुनने के बाद। So I will see you in the next video. हो सकता है मैं शॉर्ट स्टोरी बना दूँ, क्योंकि एक कमेंट आया था कि शॉर्ट स्टोरी बना दो, तो ठीक है मैं शॉर्ट स्टोरी देखती हूँ। वैसे तो मैंने बहुत सारी कवर कर रखी है, पर फिर भी जो एक आधी छोटी होगी मैं उन्हें कवर कर दूँगी। ऑल राइट, सो अच्छे पर टाइम को स्पेंड करिए, मैनेज करिए, and I will see you in the next video. Till then take care, bye bye.